और सर क्या करवा दिया आपने चाइना में? क्या हंगामा मचा हुआ है? क्या प्रोटेस्ट चल रहा है? कुछ हमको भी बताइए कि आखिर ये सब कुछ आपने क्या करवा दिया है?
सुमित भाई, चाइना में बड़े प्रोटेस्ट हो रहे हैं। आप शुरू से बातें कर रहे थे कि सारा चाइना लॉक किया हुआ है, आपकी बात ठीक निकली। वो तो सड़कों पे मैं देख रहा था, बच्चे ही बच्चे हैं। जीरो जो कोविड पॉलिसी है उसके खिलाफ जो वाइट ब्लैंक वाइट और जो ब्लैंक शीट्स लेके आ गए हैं।
पाकिस्तान की मईशत शदीद मुश्किलात का शिकार है। दिसंबर में बॉन्ड्स की अदायगी के बाद भी डिफ़ॉल्ट का ख़तरा नहीं टलेगा।
बीबी मैं आपको बताता हूँ, तेईस दफ़े हम आईएमएफ को गए हैं और तेईस दफ़े हमने कोई सबक नहीं सीखा।
मैं ये भी देख रहा था अभी बैंक्रप्सी कौन पहले डिक्लेयर करेगा, बुलेट चाइना रेलवेज या चाइना एयरवेज, दोनों में रेस लगी, दोनों आर इन बिग लॉसेस। अब पैंतालीस ट्रिलियन डॉलर का डेट है, ये तो ब्लूमबर्ग भी
सकते हैं यहाँ पर क्या बात हो रही है, एक्चुअली में हुआ क्या है सीन। चीन में अभी बहुत सारा एक प्रोटेस्ट की कुछ वीडियोस वायरल हो रहे हैं जिसमें प्रोटेस्ट किया जा रहा है चीनी गवर्नमेंट के ख़िलाफ़, और वहाँ पर एकदम से ऐसा बोला जा रहा है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा कोविड केसेस भी बढ़ चुके हैं, जिसको लेकर ये बात की जा रही है कि चीन में बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ कुछ लगाई जा रही हैं और वहाँ पर एक बहुत अफरा तफरी मची है। पहले पूरा वीडियो देखते हैं, वीडियो के लास्ट में करते हैं इस टॉपिक पर डिटेल में बात। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। मैं
करेगा, बुलेट चाइना रेलवेज या चाइना एयरवेज, दोनों में रेस लगी, दोनों आर इन बिग लॉसेस। अब सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री जो है 350 बिलियन डॉलर की है। अब चीमा साहब उसकी बैंक्रप्सी ऑलमोस्ट डिक्लेयर होने वाली है, पर डिक्लेयर क्यों नहीं कर रहे? 350 के बिलियन नहीं कर रहे, तब आपके 3 ट्रिलियन डॉलर के जो आपका एक्सपोर्ट में नंबर वन आइटम है इनका इलेक्ट्रॉनिक्स है, उसको भी बैंक्रप्सी डिक्लेयर करनी पड़ेगी। तो यहाँ तो लाइन है बैंक्रप्सियों की। आपको याद होगा आईएमएफ कहता था 4.4, मैंने कहा 2.3% से ज्यादा इनका इकोनॉमिक आउटलुक नहीं है, अब 2.3 से भी नीचे आ गया। फूड इन्होंने चीमा साहब 60% दुनिया का स्टोर किया, अब 30% बच गया। तब मैंने आपने मुझसे पूछा था फूड स्टोर क्यों किया, मैंने कहा इसलिए किया कि जब भुखमरी मचेगी, काम नहीं होगा, अगर लोगों को खाना भी नहीं मिलेगा तो लोग जंगली हो जाएंगे, काबू में नहीं आएंगे। जब खाना नहीं मिलेगा किसी के नहीं मानती जनता, इसीलिए दुनिया भर का खाना स्टोर कर रखा, खाना भी खत्म हो रहा है। आपने देखा वहाँ एक गाना वायरल हुआ, जिम्मी जिम्मी आजा आजा, जिम्मी मतलब चावल, आजा आजा मतलब है नहीं, मतलब हम ऐसा सा है, मतलब नॉट एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन। उस वीडियो को, उन वीडियो को सबने गायब कर दिया कि वहां चावल नहीं है। अब हो क्या रहा चीमा साहब, ये जो डिजास्टर ऑफ डिजास्टर हम चाइना में निकल रहे हैं, और most probably they will soon announce they have defaulted on 1.3 trillion dollar loan on bullet, J C B R, B R I, O B R, CPEC जिस प्रोजेक्ट में आता था वो भी उस पर भी डिफॉल्ट होने वाला है। अब 45 ट्रिलियन डॉलर का डेट है, ये तो ब्लूमबर्ग भी कहता है, और डेट सर्विसिंग कॉस्ट इतनी ज्यादा है। ऐसी सूरत में क्या हुआ चीमा साहब, दो चार चीजें हो गई। पहली बात, इन्होंने लोगों को अंदर डाल दिया, Covid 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 Covid, 100 crore लोगों को अंदर डाल दिया, किसी को घर के अंदर नहीं जाने दे रहे, किसी को बाहर नहीं आने दे रहे। चीमा साहब हालत ये है, जिस बिल्डिंग में कोविड निकला है मेन गेट पे वेल्डिंग मार देते हैं। अब तुम अंदर रहो मरो, तुम्हारे पास खाना है पानी है कुछ नहीं, हमें मतलब नहीं, जीरो कोविड। पहली बात, अगर जीरो कोविड का मतलब है तो मतलब तुम्हारी वैक्सीन तो 100% फेल है। दुनिया भर की वैक्सीन है जिसने भी जहाँ से लगाई सब काम कर रही, सब लोग चल रहे हैं दुनिया में, तो तुम मास्क भी हटा दिए एयरलाइनों में, वहां जीरो कोविड।
जब दुनिया में बीमारी गई, तुम कह रहे हो पेंडेमिक, आपको याद है वुहान पूल पार्टी इन्होंने की थी, जब दुनिया पीक ऑफ पेंडेमिक, वुहान में पार्टियां मना रही, वो शैंपेन चल रही है, वो नहा रहे हैं लोग पूलों में जी, औरतें हैं, सब कुछ है, दिखा रहे हैं यहाँ तो कोविड है ही नहीं, हमने तो कोविड कैंसिल क्या मतलब कॉन्कर कर दिया, democracy has failed and we have won. उसके बाद चीमा साहब फिर कलाई खुलने लगी इकोनॉमी की, पावर नहीं है, बिजली नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, सब हमने बातें कर ली। आज परिस्थिति ये है, अगर वो कोविड पॉलिसी हटा देंगे, जीरो कोविड, लोग काम पे जाएंगे, काम पे जाएंगे, काम है नहीं, फैक्ट्रियों में दम है नहीं, एक्सपोर्ट डाउन है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बचा नहीं, हर कोई बैंक्रप्सी के कगार पे, करे तो करेगा, बोलो अंदर रखो, धीरे धीरे जितना अंदर रखेंगे उतना कम इम्पैक्ट होगा। अब दूसरी आपने लगा दी जीरो कोविड पॉलिसी, दूसरी के जब वहाँ काम नहीं मिलेगा, ये नहीं मिलेगा, लोग आएंगे रोडों पे, हंगामा काटेंगे, खूब हल्ला करेंगे। फिर ये जो शी जिनपिंग का थर्ड टर्म मिला है, इसको रोकने के लिए, देखिए मैं अब भी मानता हूँ वो दस दिन हाउस अरेस्ट था, वो कहीं बाहर दिखा नहीं दस दिन हो, दस बारह दिन चाइना का प्रेसिडेंट बाहर दिखना इज नॉट अनयूजुअल, कोई खबर नहीं उसकी जब दुनिया स्पेकुलेट कर रहा है। आप तो जानते हैं चाइना में तीन गैंग्स हैं, दो गैंग्स को उसको सपोर्ट है इसलिए बाहर है। अब दूसरी gang means includes divisions within the PLA, right generals within the PLA. अब चीमा साहब ये जब कहानी जो मेरा हाइपोथेसिस था, जो मेरी थ्योरी थी, जो मेरा एनालिसिस था, that is proved by the Foxconn plant. Foxconn में क्या हुआ, सबसे पहले चीमा साहब आपने बोले यहाँ कोविड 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 कोविड, सबसे बड़ा कारखाना चाइना का, दो लाख लोग और फ्लैगशिप जिसको देख देख के आप बिजनेस बुलाते हो, एप्पल जैसे को आपने फंसा दिया है। मैंने एक बार बोला था, मैं कहा चाइनीज इतने तेज हैं, अगर एलॉन मस्क जैसे को फंसा लिया, he might be the world's richest man और द स्मार्टेस्ट इन्वेंटर, पर चाइनीज चक्कर में फंस गया। अब वहां क्या हुआ, बोला है जी कोविड निकला, प्रोडक्शन रोक दी पहले आपने। एप्पल कह रहा था आधा India में बनाऊंगा आधा चाइना में बनाऊंगा, फिर कहता नहीं यार पूरा ये चाइना India में बनाना पड़ेगा क्योंकि वो Chinese supply chain are not reliable. Cheema साहब तीस से चालीस हजार लोग तो बिना जूते चप्पल के बाहर गए, दीवार कूद कूद के, ठीक है। बाकियों को बोला तुम यहाँ रहो, सब कुछ देखा जाएगा तुम्हारा। पहली बात वहां कचरे के ढेर लग गए, खाना नहीं मिला, पानी खत्म हो गया, बिजली नहीं आ रही, बोला तनख्वाह मिलेगी, वो नहीं मिली, आगे का तनख्वाह काम शुरू हुआ, कारखाना शुरू हुआ, वो नहीं हुआ। और दिक्कत की बात है ये सब मुझे मिला नहीं और मुझे कोविड भी नहीं। तो लोग कह रहे हैं यार अगर मुझे कोविड नहीं, ना तनख्वाह ना खानी ना ना, ना तनख्वाह, ना नौकरी की गारंटी, ना पुराने पैसे, ना पानी, ना बिजली, कचरा कूड़ा जमा, कोविड मुझे है नहीं, तो भाई मुझे रोका क्यों है यहाँ पे, मुझे घर जाने दो। कहता नहीं
तो मैं भाई आप आप जो बातें कर रहे हैं इससे तो ऐसे लग रहा है चाइना ने आज डूब जाना है या चाइना तो खत्म तबाह शुद, मतलब गेम ओवर। लेकिन वहां पे तो प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि वो क्वारंटीन का प्रॉब्लम है, पैसे का, खाने का, पीने का तो प्रॉब्लम नहीं है। चाइना पर कैपिटा इनकम देखें, उनकी इकोनॉमी देखें, ठीक है इकोनॉमी से इम्पैक्ट पड़ा है, होता है सारी दुनिया में हुआ, लेकिन सारी दुनिया तो वहां पे सजदा करके बैठी हुई है फाइनेंशियली चाइना के सामने।
नहीं नहीं ये
मतलब बाइडेन जैसे लोग जो हैं वो कह रहे हैं आपने तो दो मिनट में चीन को गिरा के नीचे फेंक दिया।
आ रहा हूं।
I am a very critical of China, मतलब मेरे से ज्यादा और कौन पाकिस्तान में क्रिटिकल होगा। लेकिन क्वेश्चन ये है कि ये है फाइनेंशियल जो आप बातें कर रहे हैं, मैं बात कर रहा हूँ कि फाइनेंशियली ठीक है, चैलेंजेस हैं, लेकिन आप नहीं समझते कि ज्यादा सोशल चैलेंजेस हैं वहां पे, ज्यादा पॉलिटिकल चैलेंजेस हैं।
मैं आ रहा हूँ चीमा साहब, आ रहा हूँ। देखिए, पहले आपको फाइनेंशियल हमें समझना पड़ेगा। ये फॉक्सकॉन में हुआ जो उनका फ्लैगशिप कारखाना है, जिसको देख देख के वो दुनिया को बिजनेस लाते हैं। सैंपल फ्लैट होता है ना बिल्डर का, जिसमें सब कुछ ठीक होती है, वही वाला काम है। अब यहाँ कारखाना फिर आग लग जाती है प्रोविंसों में, वहां फायर टेंडर पहुंचते नहीं, मुझे लगता है वो जानबूझ के नहीं पहुंचे वहां पे, कह रहे दस बीस तीस लाख लोग जलेंगे तो उनको जरा थोड़ा उनका दिमाग ठीक होगा। फिर गोंगजू में प्रोटेस्ट होते हैं, फिर शंघाई में हुए, फिर बीजिंग में हुए। अब बीजिंग शंघाई में प्रोटेस्ट का मतलब है आसमान टूटता, क्योंकि देखिए वो कम्युनिस्ट पार्टी का स्ट्रांग होल्ड है। तियानमेन स्क्वायर बीजिंग में ही है, वहां स्टूडेंट निकले थे, उन्हें क्रश कर लिया गया। अब ये प्रोटेस्ट हर जगह है, पहले भी बीजिंग ब्रिज पे प्रोटेस्ट हुए थे, हमने बात की थी, तो उनको दबा दिया गया। चीमा साहब, दिक्कत ये है कि कौन सा ऐसा वेरिएंट है, कौन सी ऐसी चीज है कोविड की जिसकी चौदह दिन से ज्यादा लाइफ साइकिल है। India में तीन सौ केस नहीं आता कोविड का, हमारी अब भी लाखों में टेस्टिंग जारी है, वहां कौन से केस आ गए, क्या हो गया वहां पे? जब दुनिया में कोविड था वहां नहीं था, वहां है, वहां है नहीं। पीछे ये अमेरिका को धमकियां दे रहे थे, ताइवान को धमकियां दे रहे थे, दुनिया भर को धमकियां दे रहे थे, जस्टिन ट्रूडो का रास्ता रोक रहे थे। अब ये जो सोशल अनरेस्ट है, क्या आपकी बात सीसीपी गो, जी गो, और अगर आप बीजिंग यूनिवर्सिटी में तो पोस्टर लगे, जी इज, अब मैं वो लैंग्वेज यूज नहीं कर सकता, डैश बास्टर्ड, मतलब आप समझ गए मैं क्या कहना चाहता हूँ, उस नाम के पोस्टर लगे बीजिंग यूनिवर्सिटी में। तो आप देखिए लोगों में आक्रोश कितना। अगर आप किसी के घर के बाहर चीमा साहब वेल्डिंग करो, करें इस बिल्डिंग में कोविड, बिल्डिंग का मेन गेट बंद, वेल्ड, अंदर जीना मरा खाना पीना तुम्हें कोई मतलब नहीं, उसके पास पैसे नहीं है तुम्हें कोई मतलब नहीं। चीमा साहब, हम तो अस्सी करोड़ लोगों को पिछले ढाई साल से खाना दे रहे हैं, हमारी जो थोड़ा जिनको जरूरत है फ्री का राशन उन्हें मिल रहा है, यहाँ कोई पता नहीं खाने पीने का। मैं आपको कह रहा हूँ, ये जो अब जो जी का लग, हमने इस पे बात की थी, अगर जी आता है तो अमेरिका बहुत खुश, कह रहा हमें कुछ नहीं करना, ये खुद ही कर देगा सारा काम। जी वीक होता पच्चीस परसेंट फायदा अमेरिका का, जी हटता पचास परसेंट फायदा अमेरिका का, चाइना लड़ता अस्सी परसेंट, और अगर जी आता वापस तो it's a Frankenstein for China, China सबसे बड़ा लूजर है इसमें। अब आप देखिए इतने प्रोटेस्ट पूरे कंट्री में हो रहे हैं और ये बिना पॉलिटिकल सपोर्ट के नहीं हो रहे हैं। आई हैड
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा किस तरीके से यहाँ पर बात हो रही है कि चीन में जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं वो एक अलग तरीके का रंग ले चुके हैं और चाइना में काफ़ी अफरा तफरी मची है। चाइना में हाल फ़िलहाल में अगर आप देखें तो कोविड केसेस के नंबर भी काफ़ी ज़्यादा बताए जा रहे हैं। यार एक चीज़ है, चीन पे आप बिल्कुल भी भरोसा नहीं कर सकते। चीन एक ऐसा देश है जहाँ से कोविड सारी दुनिया में फैला और चीन के जो नंबर्स हैं कोविड केसेस के या कोविड से हुई जो डेथ है उनके वो इतने कम है कि आपको लगेगा कि यार ये कोविड यहाँ से फैला है, ऐसा लगेगा आपको। चीन एक ऐसा देश है जहाँ पर दुनिया के सारी वो वेबसाइट जो दुनिया में सबसे ज़्यादा फेमस है वो बैन है। जैसे कि आप देखें गूगल, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और, और भी स्पॉटिफाई, जितनी भी मतलब फेमस चीज़ें हैं वो चीन में बैन, उनके खुद के प्लेटफॉर्म है। वहाँ के लोगों का माइंडसेट इस तरीके से उनको ऐसा बना दिया गया है कि वो लिमिटेड रहें, उससे ज़्यादा ना रहें। आपको क्या।